Hi friend, welcome back to my channel. So दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि जो Saudi लोग हाउस ड्राइवर के लिए रूम बनवाते हैं अपने घर में, याद रखिएगा मैं घर की बात कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग किराए पे रहते हैं तो उनका रूम अलग देते हैं Saudi लोग, लेकिन जो जिनका पर्सनल घर होता है वहाँ पर हाउस ड्राइवर का जो रूम बनवाते हैं वो कैसा होता है उसके बारे में आपको हम बताएंगे और दिखा भी देंगे हो सकेगा तो। आप लोग देखेंगे, सोच देखेंगे, आप लोग देखेंगे तो चौंक जाएंगे कि ऐसा रूम, इस रूम में रहना पड़ता है लोगों को। और जो लोग अपने घर में, अपने मुल्क में अठारह बाई बीस के रूम में रहते हैं या फिर खूब बड़ा सा मकान में रहते हैं और खूब घूमते टहलते हैं, लेकिन वही लोग यहाँ पर आने के बाद इतना छोटा रूम, अब आप लोग सोच रहे होंगे इतना छोटा रूम का मतलब क्या होता है, तो उसके बारे में आगे हम बताएंगे आपको कि कितना छोटा रूम मिलता है और कैसे रहना पड़ता है, क्या-क्या करना पड़ता है, सब कुछ इस वीडियो में बताएंगे। छोटी सी वीडियो है, आप लोग लास्ट तक बने रहें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारा वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अभी सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आप लोगों को मैं अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालता रहता हूं। आप लोग देखेंगे तो आप लोग समझेंगे कि सऊदी अरब में लोग जाते हैं और कितनी मुसीबत से पैसा कमाते हैं, कैसे रहते हैं। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर करें, फेसबुक पर फॉलो करेंगे और दोस्तों से शेयर भी करेंगे तो आपके जो दोस्त Saudi आना चाहते हैं या Saudi के बारे में सोच रहे हैं आने के लिए, तो वो लोग भी ताकि जान सकें कि वहाँ पर जाने के बाद कैसे रहना पड़ता है, क्या-क्या करना पड़ता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग Saudi आने के लिए तरसते हैं, सोचते हैं, उनका शौक़ है, बहुत सारे लोगों की मजबूरी है, बहुत सारे लोगों का शौक़ है। मुझे लगता है कि शौक़ तो सिर्फ एक दो परसेंट लोगों का होगा, लेकिन मजबूरी सभी को जो है परदेश <laughs> भेजती है, आप लोग समझ ही सकते हैं। अपने बीवी बच्चों के खर्चे के लिए, माँ बाप के खर्चे के लिए, उनकी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए लोग अपना सुख दुख त्याग करके सऊदी अरब आते हैं और रहते हैं। दोस्तों, सऊदी अरब आने के बाद मैं खास सऊदी अरब की बात कर रहा हूँ, सऊदी अरब में Riyadh की बात कर रहा हूँ। Riyadh में आप आएंगे तो आपको कहीं भी घूमने टहलने की जगह नहीं मिलेगी। यहाँ पर दुबई में जिस तरीके है, dammam में भी है थोड़ा घूमने उमने की जगह, लेकिन Saudi में यहाँ Riyadh में नहीं है। तो जो लोग Riyadh आते हैं, रहते हैं, वो कैसे रहते हैं, इसी के बारे में आज पूरा डिटेल से हम बताएंगे। आप लोग सुनेंगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि कैसे रहते हैं और क्या-क्या करना पड़ता है उन लोगों को, कितनी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, बहुत सारे लोग जो अपने घर पे रहते हैं और उनको पूरा एक मकान कम पड़ जाता है रहने के लिए, वही आकर के यहाँ पर जो हाउस driver का रूम यहाँ पर होता है। Saudi लोग अपना अपना घर तो बहुत बड़ा बनवाते हैं, लेकिन जब driver ka room बनवाते हैं तो चौड़ाई लगभग चार फीट चार फीट तो मैं ज़्यादा बता दे रहा हूँ, जो लोग यहाँ के सऊदी में जो वीडियो देख रहे हैं वो लोग जान भी रहे होंगे, चार फीट तो मैं ज़्यादा ही बता दे रहा हूँ, वो चार फीट से कम ही रहते हैं। एक चारपाई मान के चलो, एक चारपाई बड़ी मुश्किल से उसमें पड़ती है, चार फुट चौड़ा और दस फुट लगभग समथिंग लंबा, इतना ही चौड़ा रूम रहता है, उसी में लैट्रिन बाथरूम किचन सब रहता है। आप लोग यकीन नहीं कर रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा ही है दोस्तों, यही सच्चाई है। लेकिन कुछ लोग का रूम अच्छा है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सभी का, लेकिन जो घर में रहते हैं ज़्यादातर उनका रूम ऐसा ही होता है। मैं कभी आपको दिखाऊंगा, क्योंकि मैं एक जगह जाता हूँ तो वहाँ पे एक सूडान का ड्राइवर है, रहता है, उसका रूम मैं दिखाऊंगा, आप लोग देखेंगे चौंक जाएंगे। और मेरे यहाँ के भी दो तीन लोग रहते हैं, उन लोगों का रूम कभी मैं अगर जाना हुआ तो दिखाता हूँ, आप लोग देखेंगे, आप लोगों को यकीन नहीं होगा, उतने छोटे से रूम में रहते हैं। Saudi लोग सोचते नहीं हैं, वो लोग सोचते हैं कि ड्राइवर है या आदमी है वो कैसे रहेगा क्या, वो इतना ज़्यादा उनके पास टाइम नहीं सोचने का, बस वो सोच रहे हैं कि रह लेगा, सो लेगा, बस खाना कैसे बनाएगा, नहाएगा कहाँ, मतलब किसी भी चीज़ की व्यवस्था का मतलब मान के चलो, जैसे आप जेल की जगह तो फिर भी ज़्यादा होती है, जेल में जो रूम मिलता है वो फिर भी ज़्यादा होती है, लेकिन यहाँ पर छोटा सा रूम रहता है, उसी में आप खाओ और नहाओ धो सब कुछ करो उसी में, लेटो सब कुछ करो उसी में। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा रूम क्यों बनवाते हैं लोग? दोस्तों ऐसा रूम सिर्फ वो इसीलिए बनवाते हैं, उन लोगों के पास फालतू का फिजूल का खर्च करने के लिए पैसे नहीं होते हैं। समझ सकते हैं हमारी बात को, क्योंकि ये लोग अपनी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए कुछ भी लाखों रियाल खर्चा कर देंगे, लेकिन ड्राइवर के लिए बहुत सोचते हैं। अब बहुत सारे लोगों को इसमें बुरा भी लगेगा, वो उल्टा सीधा कमेंट भी करेंगे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जो सच्चाई है वही मैं बताता हूँ। मेरे चैनल पर आपको सिर्फ सच्चाई मिलेगी, और बहुत सारे लोगों को सच्चाई से एलर्जी है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अरे ये तो आ, सारी बात बता रहा है, क्यों बता रहा है, क्या मतलब है। और बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि ये कौन सी नई बात बता रहा है। भाई नई बात ही है, जो लोग सऊदी नहीं देखे हैं, नहीं आए हैं, आने की सोच रहे, उनके लिए तो बहुत नई बात है। क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हम सऊदी चलेंगे, वहाँ घर वाले सोचते हैं रहेंगे, और घर वाले जो फ़ोन करते हैं ना कि हमको इतना पैसा चाहिए, ये काम ये, तो वो ये भी जान लें कि हमारा जो लड़का है, हमारा जो भाई है, हमारे जो फादर है, वहाँ पे रह रहे हैं, वो कैसे रह रहे हैं, कितना मुसीबत झेल करके वो पैसा कमाते हैं।
भाई साहब जो ड्राइविंग का काम करते हैं, मैं आपको बताऊं ड्राइविंग का और कंपनी में दोनों का मैं बताऊं, ड्राइविंग का जो काम करते हैं, अगर मैंने कुछ Saudi को देखा है, अगर आपकी तबीयत ख़राब है ना तो वो आपको एक बार भी नहीं पूछेंगे कि आपकी तबीयत ख़राब है, आपने दवा लिया कि नहीं लिया। हालांकि कुछ Saudi है, सबके पास ऐसा मतलब सब ऐसे Saudi नहीं होते, कुछ ऐसे भी होते हैं कि जिनके पास दिल नहीं होता, वो नहीं सोचते कि ड्राइवर मेरा खाना खाया होगा कि नहीं या कुछ, बस उनको फ़ोन किए बोलेंगे तालबेत तो यानी तालबेत। ऐसा नहीं है कि आप बोल दो कि अभी मैं नहा रहा हूँ या खा रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। बोलेंगे इमरजेंसी है बस। इमरजेंसी का मतलब उनके लिए इमरजेंसी, बाकी आपके लिए कुछ भी नहीं, आप तो नौकर हो उनके। सऊदी अरब में जितने भी ड्राइविंग का काम करते हैं उनकी 24 घंटा की ड्यूटी रहती है, 24 घंटा कभी भी वो कॉल करके बुला सकते हैं। और सातों दिन, ये नहीं कि आप फ्राइडे को जुमा को छुट्टी कर लो, नहीं, कुछ भी छुट्टी वगैरह नहीं, काम नहीं रहेगा, आप रूम पे पड़े रहो वो अलग मैटर है, लेकिन छुट्टी बिल्कुल भी नहीं रहेगा। तो उम्मीद है कि आप लोग हमारी बात से सहमत हुए होंगे। दोस्तों अगर हमारी बात पसंद आई हो, अगर थोड़ा सा भी आपके जहन में सच्चाई दिख रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा फेसबुक पर अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कर लें। मिलते हैं फिर किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, वीडियो को शेयर जरूर करिए ताकि आपके दोस्तों को भी पता चले कि वहाँ Saudi में जो लोग रहते हैं वो रहते कैसे हैं।